हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल वर्किंग थॉट्स में स्वागत है। आज इस वीडियो में reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सिलोलिज्म का पहला क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि कुछ गाजर मूली है। तो अब देखते हैं कुछ गाजर जो है क्या है, मूली है। कुछ गाजर जो है वो क्या है, मूली है। तो ये गाजर हो गया, ठीक है, गाजर को, और ये मूली हो गया, ठीक है। कुछ गाजर क्या हो गया, मूली हो गया। और कोई मूली क्या है, टमाटर नहीं है। कोई भी मूली क्या है, टमाटर नहीं है। तो टमाटर को यहाँ पर इसे टमाटर को लिखते हैं, टमाटर। सभी टमाटर क्या है, आलू है। सभी टमाटर क्या हो गया, आलू हो गया, ठीक है, आलू हो गया। तो निष्कर्ष निकालना है, कुछ गाजर टमाटर है। हम देख रहे हैं अगर हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन की बात करें तो गाजर यहाँ पर है और टमाटर यहाँ पर है, इसलिए दोनों में तो कोई रिलेशन है ही नहीं। गाजर यहाँ है और टमाटर यहाँ है तो कुछ का रिलेशन जो है ये तो बनेगा ही नहीं, इसलिए ये क्या है, गलत है। अगर हंड्रेड परसेंट मेरा गलत हो गया, कंफर्म अगर गलत हो गया, तो उसका संभावना क्या होता है, सही होता है। तो अगर ऐसा कहता कि कुछ गाजर जो टमाटर हो सकता है तो बिल्कुल सही पार्ट, ये सिर्फ गाजर का पार्ट जो मूली के साथ कॉमन, ये सिर्फ टमाटर में नहीं जाता, ये पार्ट यहाँ से यहाँ जा सकता है। तो अगर कुछ बोलता कि कुछ गाजर जो है टमाटर हो सकते हैं, इसकी संभावना है, तो मेरा सही होता। लेकिन अगर हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन की बात करें तो वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और एक बात देखते हैं कि अगर ऐसा कहता कि सभी गाजर जो है वो टमाटर हो सक होने की संभावना है, तो भी ये गलत होता, क्योंकि सभी टमाटर में जो है, सभी गाजर में जो है ये भी पार्ट आ जाएगा और ये पार्ट जो चूँकि टमाटर में जाएगा नहीं, इसलिए
सभी गाजर टमाटर है।
ये संभावना ये भी गलत होगा, ठीक है। तो यहाँ चूँकि क्वेश्चन नहीं करता है तो लेकिन कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए ये जानना जरूरी है। तो निष्कर्ष वन जो है कि कुछ गाजर है वो क्या है, टमाटर है, तो ये क्या है, गलत है, ठीक है, क्योंकि कुछ के लिए इस तरह से होना फिगर जरूरी है जो कि यहाँ पर नहीं है। दूसरा निष्कर्ष है कि सभी मूली क्या है, गाजर हो सकते हैं, सभी मूली क्या गाजर हो सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। कुछ जो है गाजर मूली है, लेकिन ये सभी उठकर जो है ये पार्ट तो गाजर अंदर है, तो ये भी बाद बाकी पार्ट जो है इसमें जा सकता है, ये संभावना क्या है वो सही होगा। तो दूसरा क्या है, सही है। तो यहाँ पर आता है कि ऑप्शन जो मेरा क्या है, बी है, वो करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिलोलिज्म का है, इसमें कह रहा है कि कुछ गोले क्या है, घन है। तो हम बना लेते हैं कि कुछ गोले क्या है, घन है। तो ये गोला है और कुछ गोला क्या है, घन है, ये घन हो गया। इसमें कह रहा है कि कोई भी घन जो है घनाभ नहीं है, तो ये घन जो है ये क्या है, घनाभ नहीं है।
घनाभ, कोई भी घन जो है घनाभ में नहीं जा सकता है। और सभी घनाभ क्या है, शंकु है, और सभी घनाभ जो है वो क्या है, ये शंकु हो गया। तो यहाँ पर क्या हो गया, शंकु, ठीक है। सभी घनाभ क्या हो गया, शंकु हो गया। तो निष्कर्ष निकालना है, कोई भी गोला क्या है, कोई भी शंकु है, गोला नहीं है। यानी कोई भी जो शंकु है, ये देखो, ये कोई भी शंकु क्या है, गोला नहीं है। तो ऐसा कहना क्या है, गलत है, क्योंकि चूँकि गोला और शंकु के बीच में जो है क्या है, नेगेटिव रिलेशन तो है ही, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव है। तो कोई शंकु क्या है, गोला नहीं है, कोई भी शंकु क्या है, गोला नहीं है। तो ऐसा को देखो, कुछ पार्ट जो है गोला का है वो क्या है, वो घनाभ नहीं है, यानी कि शंकु भी नहीं होगा। कुछ पार्ट अगर को लेगा कि कुछ जो पार्ट है गोला का, ये वाला पार्ट जो है वो क्या होगा, घनाभ में नहीं जा सकता, घनाभ में नहीं जा सकता तो यानी शंकु में भी नहीं जा सकता है ये पार्ट। लेकिन ये पार्ट जो है, ये जो रेस्ट पार्ट, इसको छोड़ के जो ये पार्ट है जो घन में नहीं कॉमन है, ये पार्ट जो है ये तो शंकु में जा सकता है। ये संभावना अगर बोलेगा तो ये सही होगा, लेकिन ये जो बोल रहा है कि सभी जो है, सभी के लिए क्या होगा, गलत होगा, कि कोई भी शंकु है गोला नहीं है, कोई भी शंकु क्या है, गोला नहीं है, ये गलत है, क्योंकि गोला इसमें ये कुछ पार्ट और ये शंकु में नेगेटिव रिलेशन बनता है, लेकिन इसके लिए तो हम कह ही नहीं सकते हैं कि सभी नहीं है, इसलिए क्या हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। लेकिन अगर हमको संभावना की बात बोलता तो ये क्या हो जाता, सही हो जाता, ठीक है। अगर हंड्रेड परसेंट कन्फर्म सही है तो उसकी संभावना क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, लेकिन हंड्रेड परसेंट कन्फर्म गलत है तो उसका संभावना क्या होगा, सही होगा। लेकिन यहाँ पर क्या है कि को-, कोई भी गोला शंकु नहीं है, ये गलत है। अगर बोलता कि कुछ पार्ट जो है गो-, गो-, गोला का ये शंकु में नहीं है तो सही होता, लेकिन सभी जो है इसका नेगेटिव रिलेशन है, ये गलत है। कोई घन जो है शंकु नहीं है, कोई भी घन क्या है, शंकु नहीं है। ये देखो, कोई भी घन जो है शंकु नहीं है, तो ये क्या चीज़ होता है, कोई भी घन जो है शंकु में नहीं है बोल रहा है, तो ये जो शंकु का ये पार्ट है, सिर्फ इतना एरिया में क्या है, घन नहीं आएगा, इस पार्ट में तो आएगा। अगर बोलता कि कोई भी घन जो है कुछ शंकु का पार्ट जो है घन में नहीं जा सकता है, लेकिन यहाँ बोल रहा है कि कोई घन शंकु नहीं है, ये इससे नेगेटिव रिलेशन है, लेकिन यहाँ तो जा सकता है, ठीक है, इसलिए ये क्या है, गलत है। यानी इसमें कौन सा होगा ऑप्शन जो होगा डी होगा, वो मेरा सही आंसर होगा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन दिया गया है कि ये जो घन, दो घन दिए गए हैं, इसमें चार का विपरीत सतह में कौन है। तो एक बात हम याद रखते हैं कि जो अगल बगल वाला है, जो अगल बगल वाला है कभी भी एक दूसरे का क्या होगा, विपरीत नहीं होगा। विपरीत होने के लिए क्या है कि जैसे यहाँ चार का विपरीत कह रहा है तो चार के विपरीत में दो भी नहीं आएगा और तीन भी नहीं आएगा, क्योंकि चार अगर विपरीत वाला अगर एक दिख रहा है तो दूसरा नहीं दिखना चाहिए, ठीक है। विपरीत में जैसे चार के विपरीत पूछ रहा है तो चार का विपरीत एक फलक चार दिख रहा है तो चार के सामने वाला जो है फलक वो हमको नहीं दिखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ दो भी दिख रहा है और तीन भी दिख रहा है, इसलिए नहीं होगा। तो चार का विपरीत क्या हो सकता है, या तो हो सकता है एक हो जाए, या हो सकता है कि आप पाँच हो जाए, या हो सकता है छः हो जाए। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो होगा सी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन सी क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। और ऐसे भी हम इसको पता कर सकते हैं कि जैसे अगर ग्रुप छह तो दो और तीन तो नहीं होगा, तो दो भी है तीन है। देखते हैं कि ऑप्शन नंबर ए में अगर जाएं, बी में जाएं, तो सी में जाएं, तो इन तीनों में दो या तीन कोई ना कोई एक नंबर है, इसलिए तो हो ही नहीं सकता है। इसलिए केवल एक नंबर ऐसा है, ऑप्शन सी एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें जो है दो और तीन मौजूद नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रथम दो शब्दों के मध्य संबंध के आधार पर अनुपस्थित शब्द शब्द ज्ञात करें। जैसे टेम्परेचर है, थर्मोमीटर है, फिर सोलर रेडिएशन और डैश है। तो यानी कि जिस तरह टेम्परेचर को जो है मेजर कौन करता है, थर्मोमीटर, मीटर, ठीक है, थर्मोमीटर मेजर करता है। उसी तरह जो सोलर रेडिएशन है उसको कौन मेजर करता है, ये थर्मोपाइल पायरानोमीटर, पायरानोमीटर ये मेजर करता है, ठीक है। इसलिए इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन क्या होगा, सी करेक्ट आंसर होगा। और अगर हम अदर ऑप्शन की बात कर लें, जैसे एनीमोमीटर हो गया, एनीमोमीटर ये क्या करता है, एनीमोमीटर ये क्या करता है कि विंड स्पीड एंड डायरेक्शन को मेजर करता है, ठीक है। थर्मोपाइल, उसी तरह हाइग्रोमीटर क्या है, हाइग्रोमीटर ये ह्यूमिडिटी को मेजर करता है, जो वाटर वेपर होता है एयर में उसको मेजर करता है। और ये जो डी ऑप्शन में है ये क्या करता है, ब्लड प्रेशर को मेजर करता है। स्पैगोमीटर, स्पैगो मनामीटर जो होता है क्या करता है, ब्लड प्रेशर को मेजर करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि चार संख्याएं दी गई है जिनमें से तीन किसी प्रकार से एक समान है जबकि एक भिन्न है, विषम का चयन करें। हम देख रहे हैं कि अगर पहला नंबर ले लें सेवन टू वन फोर, ठीक है, तो इन दोनों का जो मल्टीप्लाई होता है ये क्या है, ये है, ठीक है। फिर सिक्स टू वन टू ले लें तो सिक्स इंटू टू कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया, और फिफ्टी फोर हो गया, फोर इंटू फाइव कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया। दूसरी तरह सेवेंटी फाइव थर्टी सिक्स है, तो इन दोनों को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो सेवन इंटू फाइव क्या होना चाहिए, थर्टी फाइव होना चाहिए, लेकिन यहाँ क्या है, थर्टी सिक्स है, इसलिए ये तीनों जो है समान है, लेकिन ये जो है ये क्या है, ये डिफरेंट है, इसलिए जो ऑप्शन होगा डी वो करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ऑप्शन डी जो है वो क्या है, डिफरेंट है।
मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि दी गई श्रृंखला में एक पद जो है लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से उस उचित पद को चुनें जो श्रृंखला को पूर्ण करता है। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, तो यहाँ क्या होगा और गिवन ऑप्शंस में से मेरा क्या आंसर होगा ये हमको निकालना है। तो हम देख रहे हैं 18 में अगर आर के बाद तीन ऐड कर दें, आर के बाद तीन पोजीशन अगर ऐड कर दें तो यू आ जाएगा, यू के बाद अगर तीन पोजीशन यू हो गया, तीन ऐड कर देते हैं इसमें एक्स आ जाएगा, एक्स में अगर तीन ऐड कर देते हैं तो डी आ जाएगा, और डी में अगर क्या करेंगे, सॉरी वाई डी ए हो जाएगा और यहाँ बी जी डी हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स के बाद अगर तीन आगे चलेंगे तो ए आ जाएगा, और ए के बाद अगर तीन आगे चलेंगे तो डी आ जाएगा, डी के बाद तीन आगे चलेंगे तो डी का कितना होता है चार और तीन कितना होता है सात, तो सात पोजीशन किसका होगा, जी का होता है। और जी किसमें है, ऑप्शन नंबर डी में जो है, ऑप्शन नंबर जो बी है ई जे जी, तो ये वाला लास्ट वाला जी किसमें आएगा, ऑप्शन नंबर बी में आएगा, इसलिए ऑप्शन जो है बी क्या है वो क्या हो गया, करेक्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि जिस प्रकार वाटर संबंधित है फ्लड से, उसी प्रकार डिजीज संबंधित है किससे। तो वाटर अगर एक्सेस में आ जाएगा, अगर वाटर जो है एक्सेस आ जाएगा तो उससे क्या आ जाता है, फ्लड आ जाता है, यानी कि बाढ़ आ जाता है। अगर पानी बहुत ज़्यादा आ गया किसी भी एरिया में तो उस वो क्या होता है, बाढ़ का रूप ले लेता है। उसी तरह अगर डायरेक्टली, तो अगर डिजीज़ बहुत ज़्यादा आ जाता है, डिजीज़ अगर यानी कि बीमारी क्या होता है बहुत ज़्यादा आ जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, एपिडेमिक, एपिडेमिक कहते हैं, यानी कि महामारी। कोरोना वायरस क्या है, एक तरह का महामारी है, क्योंकि कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा मात्रा में फैल गया है। तो ऑप्शन जो होगा इसका क्या होगा, सी होगा करेक्ट। जिस तरह वाटर फ्लड से रिलेटेड है, एक्सेसिव वाटर को क्या बोलते हैं, बहुत अधिक पानी को फ्लड बोलते हैं, उसी तरह बहुत ज़्यादा बीमारी का फैलने को क्या बोलते हैं, एपिडेमिक कहते हैं, यानी कि महामारी।